हेलो साथियों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Maths Masti official पर। तो चलिए सभी को राधे राधे, राम राम, सुप्रभात, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले ये क्वेट से हम स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेट और आपकी ज़िंदगी में कुछ भर देगा। तो चलिए आज सबसे पहला जो क्वेट है, भाग्य कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं साथियों। जो भाग्य होता है वो कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं होता है साथियों। रोज रोज स्वयं से उसे परखना पड़ता है, यानी लिखना पड़ता है, उसे संवारना पड़ता है। तो चलिए इसी जोश और अंदाज से हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो है क्वेश्चन स्क्रीन पे है, हाल ही में चर्चित, हाल ही में चर्चित मरुमणि शब्द किस कला को पुनर्जीवित करने के लिए एक सोशल मीडिया अभियान से संबंधित है? अभियान से संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान कला को पुनर्जीवित करने के लिए एक सोशल मीडिया अभियान से संबंधित है। ठीक है, और बता दें राजस्थान सरकार जब कोविड नाइन्टीन चल रहा था तो उसके दौरान सरकार द्वारा शुरू की गई योजनाओं को बढ़ाने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया। विभिन्न क्षेत्रों में शिल्प और तकनीकी का अभ्यास करने वाले कलाकारों का एक डेटा बना रही है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, Feluda paper strip test. Feluda paper strip test जो होता है वो बीमारी का, किस बीमारी का सफल परीक्षण करता है? किस बीमारी का सफल परीक्षण करता है? तो बता दे बेटा, कोविड नाइन्टीन का जो सफल परीक्षण होता है कौन करता है? फेलुदा पेपर स्ट्रिप टेस्ट द्वारा कोविड नाइन्टीन का सफल परीक्षण किया जाता है। ठीक है, और फेलुदा शब्द एडिटिव लिमिटेड यूनिफॉर्म डिक्सेशन ऐसे एक के लिए एक संक्षिप्त रूप से है। ठीक है, और बता दें कोविड नाइन्टीन परीक्षण की सटीक रिपोर्ट के लिए फेलुदा स्ट्रिप पेपर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए और बता दें वायरस की पहचान करने के लिए Feluda test novel corona virus की पहचान करने के लिए छियानवे सेंसिटिव और अट्ठानबे ठीक है रहा है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, यूनिसेफ और यूनिसेफ और द्वारा a neglected tragedy the global burden of stillbirth रिपोर्ट जारी की है, रिपोर्ट जारी की है, किसने जारी किया है? जो a neglected tragedy the global burden of stillbirth है, ये कौन सी एक रिपोर्ट जारी किया है? ठीक है, इसके द्वारा कौन सी रिपोर्ट जारी की गई? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ द्वारा एक a neglected tragedy the global burden of stillbirth द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है। ठीक है, report a neglected tragedy the global burden of stillbirth संयुक्त रूप से संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ विश्व संग, स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ जो फुल फॉर्म होता है बेटा विश्व स्वास्थ्य संगठन होता है, और संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक व सामाजिक मामलों के विभाग और विश्व बैंक के द्वारा दी जाएगी। ठीक है, तो चलिए यह रिपोर्ट संगठन द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया गया है। इस जो रिपोर्ट को जारी किया है वो संगठन द्वारा संयुक्त रूप से मिलाकर जारी किया है। वैश्विक अनुमान से बताया जाता है कि अभी भी उच्च आय वाले देशों के लिए अभी भी चुनौती बनी है और जहां मां की शिक्षा का स्तर असामान्यता की महानता ड्राइवरों में से एक है। ठीक है, चलिए और बता दें रिपोर्ट के अनुसार हर साल लगभग दो मिलियन बच्चे अभी भी जन्मजात हैं और इनमें से चौरासी प्रतिशत दुर्घटना निम्न और निम्न माध्यम आय वाले देशों में होती हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का मतलब है विश्व स्वास्थ्य संगठन। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे, स्विट्जरलैंड का ज्यूरिख एयरपोर्ट इंटरनेशनल एजी ज्वार हवाई अड्डे को किस राज्य ने विकसित करने को कहा है, यानी किस राज्य में विकसित कर रहा है? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश राज्य में इसे विकसित किया जाएगा। ज्यूरिख एयरपोर्ट जो है इंटरनेशनल एजी ने दिल्ली के पास उत्तर प्रदेश में जेवर हवाई अड्डे के विकास के लिए नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के साथ एक समझौते पर ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं और यूपी सरकार और Yamuna international airport private limited नामक एक विशेष प्रयोजन वाहन के बीच समझौता पर हस्ताक्षर किए गए, जो परियोजना के लिए ज्यूरिख हवाई अड्डे द्वारा महंगाई मंगाई जाती है। ठीक है, और हवाई अड्डे का सार्वजनिक निजीकरण भागीदारी मॉडल बनाया जा रहा है और माना जाता है कि एक बार पूरा होने के बाद यह भारत का सबसे बड़ा होगा। यह क्या होगा? भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, 15 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 15 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ठीक है, तो 15 अक्टूबर को बेटा साथियों विश्व विद्यार्थी यानी विश्व छात्रा दिवस मनाया जाता है। और बता दें भारत के इसे किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो बता दें भारत के मिसाइल मैन क्या कहा जाता है? मिसाइल मैन। और मिसाइल मैन के कार्यक्रम के जनक तथा भारत की पूर्व राष्ट्रपति जो कि 2000 से 2002 से 2007 तक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 में हुआ था। उन्हीं की याद में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा 15 अक्टूबर का जन्म जो दिन होता है वो विद्यार्थी के रूप में घोषित किया गया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, हाल ही में जारी किया गया सौ का सिक्का, ठीक है, हाल ही में जारी किया गया सौ का सिक्का, ठीक है, किसके स्मरण और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जारी किया गया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विजया राज सिंधिया, विजया राजे सिंधिया द्वारा कि विजया राजे सिंधिया के स्मरण और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, तो चलिए हम डिटेल में थोड़ा बात करते हैं। तो हाल ही में जारी किया गया सौ का सिक्का जो कि राजे सिंधिया के स्मरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जारी किया गया है और इनकी सौवीं जयंती सौवीं जयंती के अवसर पर इसे जारी किया गया है और लोकप्रिय के रूप में ग्वालियर की राजमाता के रूप में जानी जाने वाली विजया राजे सिंधिया का जन्म लेखा दिव्येश्वरी देवी के रूप में हुआ था और वह जनसंघ की सक्रिय सदस्य थी और भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थी। ठीक है, तो चलिए और बता दें उन्होंने प्रख्यात लेखक मनोहर मालगोनकर की एक प्रमुख सहायता में ग्वालियर की अंतिम महारानी नामक पर एक कथा, आत्मकथा भी लिखी है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किसके द्वारा किसके द्वारा सागर कवच नाम अभ्यास किया गया है? सागर अभ्यास, सागर कवच नाम का अभ्यास किया गया है, किसके द्वारा किया गया है? ठीक है, तो नौसेना द्वारा किया गया है, यानी एयरफोर्स के द्वारा सागर कवच नामक अभ्यास किया गया है। और दो दिवसीय तटीय सुरक्षा सागर कवच भारतीय तट रक्षक बल के साथ भारतीय नौसेना द्वारा किया गया है। और यह अभ्यास सागर कवच तटीय सुरक्षा तंत्र की क्षमता परखने और मानक संचालन प्रक्रियाओं का जायजा लेने के उद्देश्य से किया जाने वाला एक अर्ध अर्ध वार्षिक अभ्यास है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट थोड़ा। और यह अभ्यास केरल, लक्षद्वीप और कर्नाटक की तटीय क्षेत्रों में आयोजित किया गया है। और अभ्यास में भाग लेने वाले अन्य संगठनों में से एक कुछ केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, समुद्री प्रवर्तन और खुफिया ब्यूरो हैं। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र 2020 के लिए नोबेल पुरस्कार निम्न में से किसे दिया गया है? अर्थशास्त्र का जो पुरस्कार है निम्न में से किसे दिया गया है? तो बता दें पॉल मिलग्रोम को दिया गया है अर्थशास्त्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार। और अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र का जो 2020 के लिए नोबेल पुरस्कार Paul R Milgrom, Roberts B Wilson को नीलामी के सिद्धांत और नई नीलामी प्रारूप के आविष्कारों में सुधार के लिए दिया गया है। और इन्होंने उन वस्तुओं और सेवाओं के लिए नए नीलामी स्वरों को डिजाइन करने में अपनी अपनी अंतरअष्टमा का उपयोग किया है, जिन्हें पारंपरिक तरीके से बेचना मुश्किल है, जैसे कि रेडियो फ्रिक्वेंसी। ठीक है, रेडियो फ्रिक्वेंसी और तकनीकी रूप से इसे Schweitzer prize and economic sciences in memory of Alfred Nobel के तौर पर जाना जाता है। और इस पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर की नोबेल पुरस्कार की स्थापना हुई थी और तब से इसे इक्यावन बार, कितने बार साथियों? इक्यावन बार, अब तक इक्यावन बार दिया जा चुका है। तो चलिए आगे की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किसने इक्यानबे एक खिताब जीतकर माइकल शूमा शूमाकर के सार्वकालिक रिकॉर्ड की बराबरी की है? किसने इक्यानबे के एक खिताब, कितना बेटा, एक खिताब जीतकर माइकल सूरमा शूमाकर के सर्वकालिक रिकॉर्ड की बराबरी की है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा लुइस हैमिल्टन ने, लुइस हैमिल्टन ने किया है। ठीक है, मर्सिडीज के लिए ड्राइविंग लुइस ने एफिल ग्रां प्री जीतकर माइकल शूमाकर के इक्यानबेवीं, ठीक है, कौन सा, नाइन्टी वनवीं फार्मूला वन खिताब जीतकर रिकॉर्ड की बराबरी की है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, भारत ने स्वदेशी तकनीकी से निर्मित सबसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। कौन किया है? निर्भय, निर्भय, ठीक है, क्रूज मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किया है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा निर्भय होगा बेटा। ठीक है, और भारत के स्वदेशी तकनीकी से निर्मित सबसोनिक क्रूज मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किया गया है और मिसाइल की ध्वनि मंच पर मच 0.8, मच जो होती है 0.8 से कम है और कई प्लेटफार्मों से एक हज़ार, एक हज़ार किलोमीटर की परिचालन सीमा संभव मिसाइल को एक ठोस रॉकेट मोटर बूस्टर द्वारा संचालित किया गया है और इसे उन्नत सिस्टम प्रयोगशाला द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, किसे द्वारा? उन्नत सिस्टम प्रयोगशाला द्वारा इसे विकसित किया गया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए आज के क्वेश्चन साथियों यहीं तक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसके पहले कुछ आपसे बताना चाहता हूँ। ठीक है, संडे को हम लेकर आ रहे हैं क्या, एक स्पेशल क्लास जो कि एक से, एक से पाँच जनवरी तक का करंट रहेगा। ठीक है, और कितने साथी एक से पाँच तक का पिछला करंट पढ़ने के लिए तैयार हैं, ठीक है, कमेंट में ज़रूर बताएँ। ठीक है, और बता दें, और इसे अपने फेसबुक, ट्विटर, ठीक है, जितने भी आपके ग्रुप हों, ठीक है, ट्विटर के अलावा, ठीक है, जैसे व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, और आपका क्या बोलते हैं, ठीक है, सारे के सारे में शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिएगा नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना और लाइक वाला बटन ठोक देना, ठीक है, और कमेंट, प्यारा सा कमेंट कर देना। ठीक है, तो चलिए आज क्लास यहीं तक साथियों, तब तक के लिए tata bye bye, take care और जय हिंद जय भारत।